तो कैसे हैं जब लोग यहां पर दान देना है पर्टिकलरली बात करेंगे Basic Mathematics CM1 First Year, First Semester Diploma and Engineering MSBTE की specially बात कर रहे हैं तो First Semester में आपको Subject है Basic Mathematics Case Scheme, अभी जो Current वाला Scheme चल रहा है So, इसका पढ़ाई कही से करना है अभी Unit Test आने वाला है Unit Test 1 होगा, 2 होगा फिर Final Exam होगा और First Semester में Difficult माना जाने वाला Subject है, तो Top पे यही है Difficult कैसे करते हैं सर, Difficult कैसे समझते हो आप मतलब कैसे पता चला आपको Difficult है नहीं, जिसका Result Comparatively, Other Subject से अच्छा नहीं लगता है, उसको Difficult मानेंगे, Simple है तो इसका Study Strategy कैसे करेंगे ताकि आपको Difficult ना जाए और जितना Difficult है उतना आसान भी है यही Fact है, क्योंकि इसमें Scoring जितना होता है बाकी Subject में नहीं होता theoretical Subject में इतना Scoring नहीं होता इसमें सबसे ज़्यादा Scoring हो सकता है एक बार आपको समझ में आ गया तो आ गया, बात करता हूँ तो इसका पढ़ाई कैसे करना exactly, ताकि आपको सारे exams Unit Test 1, 2, Final Exam वो सब कुछ आसान जाए तो specifically अभी Unit Test की बगर बात करते हैं तो यहाँ पर देखो, मैं आपको एक सिलाबस थोड़ा overview दिखाता हूँ तो First Unit है हमारे यहाँ पर Algebra जिसमें आपका Determinants जिसमें Logarithm है Logarithm, Matrices आपका Partial Fraction Very Important, यह चप्टर से इसमें उसके बाद Trigonometry Trigonometry में है, पिर Allard Angles Multiple Angles उसके बाद अपना Inverse Trigonometry भी है उसमें तो इसमें आपको कितना पढ़ाया है अभी Specifically Unit Test 1 की बात करें तो आपको कितना पढ़ाया है College में, आपके subject teacher ने उसके हिसाब से वो अपना Unit Test प्लान करेंगे, उसके हिसाब से बनाएंगे Paper जो भी होगा आपका लेकिन जो भी हो सकता है कई Colleges में पार्ट आ सकता है, पूरा trigonometry मुझे नहीं लगता, trigonometry के आगे होगा क्योंकि इतना सारा cover करना इतनी कम समय में मुश्किल है तो most problem आप समझ के चलो, जादा से जादा trigonometry तक होगा trigonometry भी पूरा होगा इसकी guarantee कम है लेकिन हर college में same ही होगा यह ज़रूर नहीं है तो first unit तो पक्का होगा यह होगा तो करना कैसे है, सबसे पहले अभी यह जो मैं बता रहा हूँ अभी आज से ही करना है अगर आप अभी तक नहीं किया है तो अभी से start करो सबसे पहले basics सर basics मतलब क्या subtraction कोई नहीं पढ़ाएगा यह आजुम किया जाता है कि आपको वो आता है तो ऐसा कभी नहीं बोलना क्यूंकि मैंने students देखे हैं जो उनको subtraction नहीं आता है जो कि diploma first year में तो यह कोई मतलब मैं कुछ भी नहीं बता रहा हूँ इसे है तो मान लो किसी को मैंने पूछा 5-3 क्या होता है तो वो बता देता है sir 2 लेकिन अगर उसको मैंने पूछा 3-5 तो वो सोचने लगता है यह नहीं होना चाहिए इसमें सोचना नहीं है तो यह गडबड जवाब गडबड देता है तो यह minus 2 होना चाहिए तो वो उसके लिए सोचना पड़ता है कई लोगों को तो सोचने के बाद भी नहीं आता वो मत यह समझ गलत बता देते यह भी बता दिया चलो मैंने यह पूछा minus 3 minus 5 तो उसको इसमें भी सोचने पड़ जाता है इसमें यह क्या करता है सब्ट्रक्शन करता है बलकि यह क्या होना चाहिए minus 8 होना चाहिए तो कई लोग अभी भी सोच रहे होंगे यह सरक कैसे आया तो देखो basic is very important school में अभी तक जितना पड़ा है उसका basic revise को addition, multiplication, subtraction जो भी है जैसे कि subtraction अगर बात करता हूँ minus 3 into 2 तो इसका आता है 6 तो यहाँ पर bracket की बेच में कुछ नहीं होता है मतलब into होता है multiplication होता है यह छोटी-छोटी basic चीज़े आपको समझ में आना चाहिए square root क्या होता है cube root क्या होता है square क्या होता है छोटी-छोटी चीज़े 2 अगर divide है अगर मैं ऐसे करता हूँ 2 by 3 plus 4 by 5 इसका आपको addition करने को बोला है तो कही बच्चे इसमें नहीं कर पाते हैं जो कि यह बहुत आसान है और यह आना ही चाहिए और इसमें सोचना नहीं चाहिए तो यह basic से हमने अपने course में भी पढ़ाय हुआ है application अगर आपने डाउनलोड फिर से एक बार बोल रहा हूँ application डाउनलोड नहीं किया है तो आप अपना डाउनलोड कर लो और course में enroll कर लो देर ना हो जाए देर ना हो जाए मतलब किया आप exam के पहले मैं जानता हूँ exam के पहले आप आओगे फिर अभी तो आपको कुछ नहीं है फिर exam जाईसे ही निश्दी काते हैं आपको समझ मैं आरे मेरा तो कुछ नहीं हुआ तो चलो फड़ा फड़ा पहले करो अच्छे से करो स्टार्ट से करो एक नहीं दिन आपको करना है करोगे मैं जानता हूँ लेकिन आपका सबसे ज़्यादा फाइदा तभी होगा जब आप स्टार्ट से करोगे पढ़ाई शुरू ठीक है सो दूसरा है हमारा avoid topics avoid topics मतलब क्या आप बोल रहे है उसरे मतलब वही पढ़ना है जो exam oriented पढ़ाई करना है न हमको बरोड़ वही पढ़ना है जो ज़रूरी है क्यूंकि अगर आप book में जाके देखोगे तो हो सकता है कई सारी topics जो ज़रूरी नहीं है वह वहाँ पर होते हैं जिनमें हमें time waste नहीं करना है तो फिर से बता तो हमारा course उसी तरीक से designed है application में और वो है exam oriented exam आपका जो exam है unit test हो unit test 1, 2 final exam board इसको दिहान में रखे बनाया हो तो वो चीज़े नहीं पढ़नी है जो ज़रूरत नहीं है question तकलीफ क्या आती है बच्चेओं को ज्यादातर question का meaning समझ मनें आता मतलब कुछ topics में ऐसे question होते है जो लंबा लंबा पढ़ना पढ़ता है उसमें दो तीन line के question होते है ऐसा दिया है तो ऐसा होता है तो यह है तो क्या करो वो करो बच्चा हो तो उसका reason क्या होता है English basic English बच्चे को नहीं आता है तो हमने ज़रूरी है वहाँ पर बताय हुआ है कि भाई यह देख ऐसे समझना है इसको यह लंबा वले question जो भी चोटे-चोटे question में भी अच्चे गलती करते हैं समझने में उनको दिया होता है आलग वो समझ लेते हैं आलग तो यह चीज़े नहीं होने चीज़े उसके बाद अलब यह बहुत important है question समझ में आना very important उसके ब बहुत सारे formulas ट्रिक से बन जाते हैं ट्रिक ध्यान में रखो एक formula आपकी याद में रेगा वो भी आपको अच्छे से बढ़ना है कैसे tricks apply करने है किस तरीके से आपको ध्यान में रखना है जो जरूरी नहीं है formula उसको उसकी तरफ नहीं जाना है जितने जरूरी है formula उतने ही क और formula वो कैसे बने हैं वो short में समझ लेंगे तो आपको आसानी से ध्यान में रहेगा बहुत ज्यादा चीज़े होती है जो कम समय में कम मेहनत में ज्यादा समय तक ध्यान में रहेगा ज्यादा पड़ाए होगा इस तरीके से course में दिया हुआ है आप जो बच्चे अंडरेड important लेकिन practice करते वक्त भी किस तरीके से practice करना है ये भी important है practice से आपको बचाया नहीं जा सकता maths में practice करना ही पड़ेगा तो किस तरीके से practice करना हुआ है तो वो भी हमने बताया हुआ है उसके बाद और आप ये मोटा मोटा ये तीजी देहन रख लो ये आपको करने हैं ये सारे points calculator बहुत ज़्यादा चीज़े calculator में directly हो जाता है calculator आपका आधा percent काम मतलब 50% काम मतलब आधा काम आपका वो solve कर देता है लेकिन वो पता नहीं होता है calculator में इतने सारे features इतने सारे चीज़े वो भी हमने वहाँ पर cover किये है course में हमारे English basic आना चाहिए basic English नहीं आता है तो अभी से start करो English पर थोड़ा काम करना English बोलने की कोशिश करो English में videos देखो अगर आप YouTube पर कोई channel फॉलो करते हैं English वाला तो उसको देखना शुरू करो English में चीज़े देखो तो ज्यादा से ज्यादा सुनने से बात करने से आपका English English के word रटने से ज्यादा नहीं होगा जितना ज्यादा आप सुनोगे जैसे आप अपना मदर टंग सीखे हो वैसे ही सीखना पड़ेगा motivation खुद को motivated रखना है खुद को motivated रखना है कभी भी ऐसा समझना नहीं है मैं आपको डरा नहीं रहाँ आसान बहुत है फिरसे बल रहाँ दुनिया में ऐसा कुछ नहीं है तो मुश्किल है जो नहीं कर सकते ठान लिया तो कर सकते क्योंकि कई सारे लोगों ने बहुत बड़े-बड़े काम अल्रेडी कर लिये हैं अगर वो कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं तो motivated रहना है ऐसा नहीं समझना कि यार मुझसे नहीं होगा आपको कई बार ऐसा लगे गा यार मैं मुझसे होगा है नहीं होगा आपको वो खुद बे belief चाहिए लेकिन होता बहुत यसी है क्योंकि अलग तरीके से पढ़ाया होता है उनको पढ़ाया होता है या फिर उनका उनने उस अलग तरीके से उसको देखा होता है तो जो easy है वैसे तो सारे topics हमने easy बनाय हो सारे topics हम coalition rat कोई ऐसा topic नहीं छोड़ते जो आपको मुश्किल लगे, हर एक टॉप के आपको, पहले कैसा लगता है, पहले तो बच्चे बहुत मुश्किल लगता है, बहुत आसान बना देंगे अब उसको, ठीक है, तो जो आसान है तो आसान लगना चाहिए, आसान है तो आसान लगना चाहिए, तो बहुत दुख होत ये इस तरीके से पढ़ना होता है इसको तब ही आसान बन जाता है बाद में पता चलने से पाइदा नहीं है इस समय पर पता चलने चाहिए ठीक है and you can do it remember this you can do it अगर वह यह और कहर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ मैं भी score कर सकता हूँ मैं भी top कर सकता हूँ मैं भी अच्छा इंजिनियर बनूँगा और मैं भी कुछ न कुछ problem solve करूँगा इंजिनियर बनना है बतलब नौकरी करनी है बिजिनेस करनी है पैसा कमाना है ये तो चीज़े हैं ही उसके साथ साथ मैं दुनिया का देश का मेरे समाज का मेरे गाव का और बनके मैं problem solve करूँगा ताकि मेरी वज़े से लोगों की जिन्दगी में value add हो पाइदा हो और और मैं कुछ ऐसा तो बड़ा target रखना है चाहे हो कितने लोगों के लिए serve करता है वो purpose कितने लोगों का आप ध्यान में रखते हो it doesn't matter लेकिन इसके साथ साथ आपको ये तो हम short term की बात कर रहें specifically unit test की बात कर रहें या board की exam की बात कर रहें लेकिन पढ़ाई करते वक्त हमेशा ये भी चीज़े आपको ध्यान में रखनी है तो I hope ये सारे point अगर आप ध्यान में रखोगे तो आप अच्छे से कर पाऊगे और कभी भी ये मत सोचना कि तुम नहीं कर सकते हैं कभी ये नहीं सोचना है तो इसके लिए आपको हमेशा academics जो courses है application download करो बहुत सारे बच्चे ने किया है उनका अच्छे से पढ़ाई चल रहा है अब भी करो enroll करो और start करो आपको exam तक wait करनी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वही गलती करते हैं बच्चे क्योंकि तब अच्छे से न इसलिह है start from today and once again all the best